Welcome back to my channel. So जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देख ही लिया है, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे GFR Rule को। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है जिसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट आपको GFR रूल्स बताए थे एंड इंपॉर्टेंट टर्म्स बताई थी। तो उसी वीडियो को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। Store keeper general की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर store keeper drug and store keeper clerk की अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम्स में हर बार पूछा जाता है। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलना। अगर आप बेल आइकन पे क्लिक नहीं करोगे तो आपको वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी और आपको मेरे चैनल पर ऐसे ही वीडियोस देखने को मिलती रहेगी। सो, यहाँ कुछ टॉपिक्स हैं जो कि मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ अपने चैप्टर वन, टू एंड थ्री में। ये चैप्टर फोर है जिसमें मैं कुछ अनदर चीज़ें आपको बताऊंगी ताकि आपका ओवरऑल जितना भी सिलेबस है वो कवर हो जाए। और अगर आपको कुछ ऐसे ही टॉपिक्स पता हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, मैं कोशिश करूँगी कि उन टॉपिक्स के ऊपर भी पेपर बना सकूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो ये सारे टॉपिक्स मैंने कवर कर दिए हैं। प्रीवियस चैप्टर थ्री में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स, फुल फॉर्म्स ये सब बताई थी और बेसिकली हमने जो मेन टॉपिक डिस्कस किया था वो था GFR, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें मैंने rule number 159, 160, 162, 148, 149, rule number 21, 22, 23, 142, 143 and 144 ये सब कवर करा दिया था because ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड हमने देखे थे कुछ MCQ. तो आज की वीडियो में हम कुछ और रूल्स देखेंगे और उसके MCQs देखेंगे। सो, ये रहे हमारे question, question number 36 and question number 37। इसको सॉल्व कर लेते हैं। और आप लोगों को एक चीज़ मैं क्लियर कर देती हूँ, अगर आप लोगों को डीप स्टडी करनी है तो इसकी बुक आती है, वो आप जाकर परचेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको बुक नहीं परचेज करनी तो ऐसी वीडियोस तो मैं डालती ही रहती हूँ, आप लोग मेरे चैनल पर इन वीडियोज़ को देख के अपने सिलेबस को कवर कर सकते हो। सो, यहाँ है हमारा question number 36 and question number 37। दोनों क्वेश्चन में सेम चीज़ पूछी गई है बट जो ऑप्शंस हैं वो डिफरेंट है। तभी मैं आपको बोलती हूँ कि ज़रूरी नहीं होता कि सेम क्वेश्चन आपका रिपीट आ जाए, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया। तो मैं आपको 36 का मीनिंग बताऊंगी तो आपका 37 का मीनिंग भी सेम होगा। सो क्वेश्चन नंबर 36 में पूछा गया है अगर हमें गुड्स को परचेज करना है on the basis of certificate, जो कि रिकॉर्ड किसके द्वारा किया जाएगा, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा, तो कितने वैल्यू ऑफ रुपीज़ में हम बाय कर सकते हैं बिना कोटेशंस के या फिर बिड्स के। सो, इसका राइट आंसर है C 25,000। Question number 37 में भी सेम चीज़ बोली गई है, अगर हमें गुड्स को परचेज करना है बिना किसी कोटेशन या फिर बिड्स के तो यहाँ पर बहुत सारे रूल्स दिए गए हैं, तो वो किस रूल में ये बात बोली गई है हमें ये बताना है। तो इसका राइट आंसर है डी 154। तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा गया है, मेंशन है रूल नंबर 154 में कि अगर हमें गुड्स को परचेज करना है बिना कोटेशन के या फिर बिड्स के तो हम कितनी वैल्यू तक परचेज कर सकते हैं, तो वो जो वैल्यू है वो है 25,000।
सो, इसी टाइप के आपके क्वेश्चन आते हैं। ये पूरा का पूरा रूल ही आ गया है आपके क्वेश्चन पेपर में, मीनिंग बस चेंज कर दी गई है दोनों की। यहाँ आपसे रुपीस पूछ लिया गया है कि कितनी वैल्यू होनी चाहिए और इसमें आपसे रूल नंबर पूछ लिया गया है। तो इसी टाइप के आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो ज़रूर लाइक करके जाना, because ऐसी वीडियोज़ को बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगते हैं, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। सो क्वेश्चन नंबर 38 में भी हमें कॉस्टिंग बतानी है, वैल्यू बतानी है, कितनी तक हम बाय कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 39 में हमें GFR Rule बताना है जिसमें ये बात बोली गई है। सो, इन दोनों ही क्वेश्चन में हमें बताना है अगर हमें गुड्स को परचेज करना है ईच ओकेजन्स पे बाय दी परचेज कमेटी, जिसे हम लोकल परचेज कमेटी बोलते हैं, उन्होंने एक वैल्यू सेट की गई है, तो वो वैल्यू कितनी है वो हमें इसमें बतानी है। सो, इसका राइट आंसर है डी 25,000 से 2,50,000 तक हम परचेज कर सकते हैं गुड्स को on the recommendation by the local purchase committee. And question number 39 में हमें बताना है ये कौन से रूल नंबर में बोला गया है। तो इसका राइट आंसर है रूल नंबर 155। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने इसीलिए ओपन भी कर दिया है। ये रूल नंबर जो 155 है उसमें बोला गया है अगर हमें परचेज करना है गुड्स को बाय दी परचेज कमेटी, वो परचेज कमेटी कौन सी होती है, लोकल परचेज कमेटी। तो इसमें यहाँ पर आप देख सकते हो एज it is पूरा रूल ही उठ के आ गया है। दोनों क्वेश्चन आप देख लेना, ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन आ जाए आपका, बट ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने इसमें इसको कवर किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 25,000 से अप टू 2,50,000 ओनली, यहाँ मेंशन है by the recommendation of local purchase committee. So question number 40 में हमें ट्रू एंड फॉल्स बताना है। यहाँ पर एक स्टेटमेंट दी गई है, हमें बताना है ये ट्रू है या फिर फॉल्स है। कि इसमें बोला गया है ये मैंडेटरी नहीं होता, जितनी भी मिनिस्ट्रीज हो गई सेंट्रल गवर्नमेंट की, उनकी अटैच्ड एंड सबऑर्डिनेट बॉडीज़ हो गई, ऑफिसेज हो गए, कि वो जितने भी पब्लिक टेंडर हैं हमारे उनकी इंक्वायरी है, कोरिजेंडम है वो, और जो बिड्स अवार्ड है उसको CPP Portal पे अपलोड ना करे। इसमें ये बोला गया है स्टेटमेंट में। बट अगर आप लोगों ने चैप्टर 1, 2 एंड 3 किया होगा तो ये मैं ऑलरेडी आपको कवर करा चुकी हूँ कि ये मैंडेटरी होता है। तो इसका राइट आंसर आप सबको पता ही चल चुका होगा। मैंने आपको बोला है कि ये मैंडेटरी होता है, बट इस स्टेटमेंट में लिखा है कि ये मैंडेटरी नहीं होता। तो इसका राइट आंसर हो गया बी फॉल्स। ये स्टेटमेंट बिल्कुल रॉन्ग है। इन अ सिंपल वे इस क्वेश्चन में हमें बताना है ये मैंडेटरी होता है जितनी भी हमारी मिनिस्ट्रीज डिपार्टमेंट्स हैं कि वो रिसीव करे जितने भी हमारे बिड्स हैं थ्रू ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल, जिसे हम CPPP Portal भी बोलते हैं। सो लास्ट वाले पैराग्राफ में ये लिखा गया है कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो कि हमारे ऐसे प्रोक्योरमेंट्स में नहीं अप्लाई किए जाते जो कि मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स के द्वारा किए जाते हैं। सो, इसका राइट आंसर है C D G S and D rates. So जो ये इंस्ट्रक्शन होते हैं वो D G S and D rates पे अप्लाई नहीं होते। सो, यहाँ पे इसकी आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हो। जो रूल नंबर 160 है उसमें बोला गया है कि जितने भी हमारे ये सारे टेंडर के काम होते हैं वो ई प्रोक्योरमेंट की वेबसाइट्स पे होने चाहिए।
तो ये एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हो, रूल नंबर 160 में ये चीज़ बोली गई है कि एक ई प्रोक्योरमेंट वेबसाइट होती है जिसके अंदर सारा टेंडर से रिलेटेड काम होता है और यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन है जो कि हमें फॉलो करनी होती है। पैराग्राफ थर्ड आप देख सकते हो, तो कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शंस होते हैं जिसे हम नहीं अप्लाई कर सकते ऐसे प्रोक्योरमेंट्स के ऊपर जो कि D G S and D rate contract के अंडर आते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 42 में हमें बताना है C triple P stands for. So यहाँ पर आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो अभी आप लोगों को मैंने एक बहुत बार आई थिंक रिपीट कर चुकी हूँ इसकी फुल फॉर्म। तो इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है कि क्या होती है। तो इसका राइट आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में डाल दो। सो क्वेश्चन नंबर 43 में हमें बताना है जो टेंडर नोटिस होता है उसको हम पब्लिश कर देते हैं, उसकी एक डेट मेंशन हो जाती है कि इस दिन हमने उस टेंडर नोटिस को पब्लिश किया है। तो उसके बाद हम कितना टाइम और देते हैं ताकि जितने भी अदर बिड हैं उसे हम सबमिट कर सकें। सो इसका राइट आंसर है बी, 3 वीक्स हम देते हैं एक बिडर को कि वो सबमिट कर सके अपने बिड्स को। सो क्वेश्चन नंबर 44 जो है लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी के ऊपर है। इसमें हमें बताना है एक एस्टिमेटेड वैल्यू दी गई है कि हमें अगर गुड्स को परचेज करना है तो वो कितने प्राइस तक हम परचेज कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है डी, 25 लाख तक हम प्रोक्योर कर सकते हैं गुड्स को। सो क्वेश्चन नंबर 45 भी जो है लिमिटेड टेंडर के ऊपर ही है। ये भी एक स्टेटमेंट दी गई है जो कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था। इसमें बोला गया है अगर हमें बिडिंग डॉक्यूमेंट को भेजना है डायरेक्टली स्पीड पोस्ट के थ्रू, तो इसका राइट आंसर है बी, लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी। सो ये मैं आपको ऑलरेडी कवर करा चुकी हूँ। जब हमने टेंडर सिस्टम पढ़ा था उसमें बहुत सारे टेंडर्स के बारे में एक्सप्लेन किया था मैंने आपको, तब मैंने आपको लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी के बारे में भी बताया था। ये क्वेश्चन उसी में से बन के आया है। लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी में हम अपने सप्लायर्स को डायरेक्टली बिडिंग डॉक्यूमेंट भेज देते हैं और इसमें हम कितने तक की परचेज कर सकते हैं, 25 लाख। सो क्वेश्चन नंबर 46 भी आपका लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी में से ही आया है। इसमें हमें बताना है लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी में कितने नंबर ऑफ फर्म्स जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो इसका राइट आंसर है B, more than 3। So question number 47 में पूछा गया है जो लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी होती है वो मैंने आपको बताया था कि 25 लाख तक ही हम खरीद सकते हैं, बट हम इसे कुछ सिचुएशंस में अडॉप्ट करते हैं जहां पर 25 लाख से अबव इसका प्राइस होता है। सो, यहाँ पर काफ़ी सारी सिचुएशंस दी गई हैं, तो उन सारी सिचुएशंस में तो हम लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी को अडॉप्ट करेंगे, बट एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें हम लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी को अडॉप्ट नहीं करेंगे। इसका राइट आंसर डी है, अगर गुड्स जो हम बाय कर रहे हैं उसकी हाई वैल्यू है और डेलिकेट नेचर है तो हम लिमिटेड टेंडर इंक्वायरी को अडॉप्ट नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर 47 भी आपका हो गया है। छोटा सा क्वेश्चन है बट इसको देखो घुमा के इतना सारा ऐसे बना दिया गया है, तो इसीलिए आपको एक्सप्लेनेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओ। क्वेश्चन नंबर 48 में आपको फुल फॉर्म बतानी है आरएफपी की। तो आरएफपी की फुल फॉर्म क्या होती है? इसका राइट आंसर हो गया D, request for proposal. RFP की फुल फॉर्म होती है रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको एब्रीवेशंस कवर करा दिए हैं, ये क्वेश्चन उसी में से आया है, आप वो वीडियो ज़रूर देख लेना। सो क्वेश्चन नंबर 49 में आपको बताना है जो टेक्निकल बिट्स होती हैं उसको एनालाइज और इवेल्युएट किसके द्वारा किया जाता है। सो इसका राइट आंसर है ए सी ई सी, जो कंसल्टेंसी इवेल्युएशन कमेटी होती है जिसे कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है by the ministry of department, उसके द्वारा जितने भी हमारे टेक्निकल बिट्स होती है उसको एनालाइज एंड इवेल्युएट किया जाता है। सो क्वेश्चन नंबर 50 जो है अथॉरिटी से क्वेश्चन आया हुआ है। बहुत सारी अथॉरिटीज़ होती है जिसमें रूल्स, रेगुलेशन, गाइडलाइंस होती है। तो अगर हमें एक्सपेंडिचर करना है किसी भी गुड्स का तो वो किसके अकॉर्डेंस एंड प्रोविजंस में आएगा, यहाँ जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं। सो इसका राइट आंसर है A, delegation of financial power rules के अंडर ये सारी चीज़ें आती हैं। ये जो रूल है 1978 में आया था। सो ये जो डेलीगेशन फाइनेंशियल पावर अमेंडमेंट है ये प्रोवाइड करता है गाइडलाइंस को एंड रेगुलेशंस को related to financial decision making के लिए, और जो एक्सपेंडिचर यूज किए जा रहे हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के द्वारा, सारी चीज़ें जो कौन देखता है, डेलीगेशन ऑफ फाइनेंशियल पावर। आपसे ये ईयर भी पूछ सकता है, तो ये आप अच्छे से देख लो, 1978 में ये रूल आया था। सो क्वेश्चन नंबर 51 में हमें बताना है जितने भी सप्लायर्स होते हैं वो गुड्स हमें सेल आउट करते हैं, तो वो जो सप्लायर्स होते हैं उसको हम रजिस्टर्ड कर लेते हैं अपने पास फिक्स्ड पीरियड के लिए। उसका राइट आंसर है बी, एक से तीन साल के लिए हम उस सप्लायर को रजिस्टर्ड कर लेते हैं फिक्स पीरियड टाइम के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 52 में हमें बताना है ये जो टर्म है power to write off losses, ये किसके अंडर जो है अवेलेबल है। सो इसका राइट आंसर है डी, जो delegation of financial power rules होता है उसके अंडर ये चीज़ अवेलेबल की गई है, power to write off losses. इसके जो एक पैराग्राफ है वो आप जो है अच्छे से याद कर लो, इसको बहुत सारे पॉइंट्स दिए गए हैं वो भी आपसे पूछ सकता है, वो मैंने इसमें कवर नहीं किए हैं, वो मैं नेक्स्ट टॉपिक में कवर कर दूंगी, वो थोड़ा सा लंबा टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53 है, इसमें आपको जैम की फुल फॉर्म बतानी है, इसका आंसर भी आपको देना है कमेंट बॉक्स में, इसका आंसर आप लोग जरूर देना कि जैम की फुल फॉर्म होती क्या है। सो क्वेश्चन नंबर 54 में हमें बताना है, ये क्वेश्चन जीएसटी के ऊपर आया हुआ है, ऑलरेडी ये स्टोर कीपर के एग्जाम में पूछा गया है जीएसटी के ऊपर क्वेश्चन। तो ये हमें बताना है कि जीएसटी कब आया था और ये कब इफेक्टिव फॉर्म में लागू हुआ था। तो उसका राइट आंसर है सी, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 में ये इफेक्टिव फॉर्म में अप्लाई किया गया था इंडिया में। सो, आप ये अच्छे से याद कर लो। अगर आपसे इफेक्टिव फ्रॉम पूछा जाएगा तब आपको करना है फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017, और अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये एक्ट पास कब हुआ था बाय दी पार्लियामेंट, तब आपको करना है ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 2017। दोनों डेट्स में बहुत बड़ा डिफरेंस है, आप अच्छे से देख लो। और आपसे जीएसटी की फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं कि जीएसटी की फुल फॉर्म बताओ, तो इसकी फुल फॉर्म होती है गुड्स एंड सर्विस tax. Question number 55 भी जीएसटी के ऊपर ही आया हुआ है। इसमें हमें बताना है जो जीएसटी है is a dash based tax on consumption of goods and services. So इसका राइट आंसर है बी, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है on consumption of goods and services. So India के अंडर ये एक multi stage destination based tax है। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं जीएसटी ये जो मॉडल है कहाँ से लिया गया है, तो ये चूजन किया गया है Canadian model of dual GST को। कुछ ही ऐसी कंट्रीज हैं जैसे कि इंडिया, कनाडा एंड ब्राजील जो कि डुअल जीएसटी स्ट्रक्चर पे बेस्ड है। सो, आपके जितने भी MCQ थे वो मैंने कवर करा दिए हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी तक ये वैसे पूछा नहीं गया है बट शायद पूछा जा सकता है बिकॉज ये स्टोर कीपर के एग्जाम से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। तो इसमें आपको बताना है what is CE certificate. So CE certificate हम एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को देते हैं। ये एक कंफर्मेटिव मार्क होता है कि यूरोपियन इकोनॉमिक एरिया में आपका जो प्रोडक्ट है वो सक्सेसफुली जो है प्लेस हो गया है। ये आप सर्टिफिकेट देख सकते हो, इस टाइप का ये सर्टिफिकेट होता है। हर एक सप्लायर के पास उसके प्रोडक्ट का ये सर्टिफिकेट मौजूद होता है। इसको ही देख के आपके प्रोडक्ट की वैल्यू जो है इंक्रीज हो जाती है विदाउट एनी डाउट। सो ये एक क्वालिटी स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है आपके प्रोडक्ट को। एंड इस सर्टिफिकेट से क्या होता है, ये आपको हेल्प करता है to avoid costly recalls and legal problems. कोई भी आपको लीगल प्रॉब्लम्स नहीं आएगी अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट होगा। सो, आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना एंड शेयर कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना बिकॉज ऐसे ही और टॉपिक्स आने वाले हैं चैनल पर। तो चैनल पर बने रहो एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।